Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर के अंदर हम डिटेल में स्टडी करते हैं ह्यूमन SKELETAL SYSTEM के बारे में। तो ये वीडियो लेक्चर के अंदर हम सीखेंगे उसके DEVISIONS के बारे में कि कौन से अलग-अलग DEVISIONS पड़ते हैं SKELETAL SYSTEM के, कितने टाइप के अलग-अलग BONES होते हैं, उनके फंक्शंस क्या है और किस तरह से बोन सेल्स जो है वो इन्वॉल्व होते हैं किसी भी बोन के फॉर्मेशन के अंदर। तो मानव कंकाल तंत्र की जिसको हम SKELETAL SYSTEM कहते हैं, तो उसके बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं, डिटेल में सीखते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर। तो शुरू करते हैं आज का lecture. Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं SKELETAL SYSTEM के बारे में। तो सबसे पहले हमारे माइंड में क्वेश्चन ये होगा कि व्हाट इज SKELETAL SYSTEM। तो skeletal system include the all of the bones joint in the body. की SKELETAL SYSTEM मेनली दो चीज़ का बना है, एक तो इम्पोर्टेंट है कि अलग-अलग BONES और वो BONES को ज़रूरी है अच्छे से Joint करना, तो उनके अलग-अलग जॉइंट्स। तो बोन एंड जॉइंट्स ये दोनों का मेन कंपोजिशन दैट मीन्स है SKELETAL SYSTEM। और यहाँ पे जो हम देख सकते हैं कि जो हमारा कंकाल होता है, तो ये कंकाल के अंदर आप यहाँ पे साइड में डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि जो अलग-अलग टाइप्स के BONES होते हैं कि ये यहाँ आप ये जो कंकाल है तंत्र पूरा जो आप देख सकते हैं, तो उसमें ये वाला जो बोन देख सकते हैं दैट इज़ फेम्यूर, यहाँ पे T D, tibia and fibula है, ये वाला वर्टिब्रल कॉलम देख सकते हैं, फिर ये रिब्स देख सकते हैं आप हमारी। तो BONES जो है और जॉइंट्स ये मेन इंक्लूड होते हैं हमारे SKELETAL SYSTEM के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट समझे तो each bone is a complex living organ that is made up of many cells, protein fibers and mineral. अब BONES एंड Joint का बना है वो तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। सेकंड ये है कि each bone is a complex living organ. Complex living organ इसलिए कहा जाता है कि जितने भी बोन है, मतलब कि हर एक बोन के अंदर काफ़ी सेल्स होते हैं, बहुत सारे सेल्स होते हैं, प्रोटीन भी होता है fibers के तौर पे एंड मिनरल्स रहते हैं। तो बोन का भी हम समझो कि उसका कंपोजिशन देखें तो उसके अंदर सेल्स होते हैं, प्रोटीन fibers होते हैं, मिनरल्स वगैरह होते हैं and the skeleton act as a scaffold by providing the support and protection for the soft tissue that make up the rest of the body. मतलब कि जो हम SKELETAL SYSTEM को अच्छे से समझे तो SKELETAL SYSTEM एक हमें सपोर्ट देता है कि जो हमारी body आप यहाँ पे देखें तो बिना SKELETAL SYSTEM के प्रॉपर जो बॉडी का जो स्ट्रक्चर तैयार होता है कि जिससे हमें सपोर्ट मिलता है कि हम चल पाते हैं, हमारा, हम उठ सकते हैं, हमारे जो हाथ के जो पोर्शंस तैयार होते हैं, लेग्स के पोर्शन तैयार होते हैं, इवन जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स है जैसे कि ब्रेन है तो ब्रेन का प्रोटेक्शन भी स्कल के अंदर होता है। जो हमारे लंग्स है तो वो रिब्स केज के अंदर अच्छे से प्रोटेक्शन के अंदर है। तो ये जो है हमें सपोर्ट भी देता है और साथों साथ प्रोटेक्शन देता है for the soft tissues that make up the rest of the body. तो एडल्ट के अंदर 206 बोन होते हैं, total 206 bone in a adult person, but at a new, uh, in a newborn baby nearly 300 bones in her body. कि जो न्यू बॉर्न्स बेबी होते कि यहाँ पे जो आप डायग्राम देख सकते हैं साइड के अंदर, तो यहाँ पे 300 या फिर उससे भी प्लस बॉन्स होते हैं न्यू बॉर्न्स बेबी के अंदर। और जब वो जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती जाती है तो आखिर में टोटल 206 बॉन्स होते हैं किसी भी एडल्ट पर्सन के अंदर। तो बेबीज़ के अंदर 300 बॉन क्यों है? तो यहाँ पे देखिए उसका आंसर है कि this is because babies have a more flexible cartilage, a firm tissue softer than bone in a body. कि जो कार्टिलेज जो हम कहते हैं कि जो टिश्यूज होती है कि जो बोन से भी काफ़ी सॉफ्ट होती है, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये रिब केज का जो पोर्शन है तो यहाँ पे जो कुछ कार्टिलेज यहाँ पे देख सकते हैं, उसी तरह से जो जॉइंट्स होते हैं वहाँ पे भी कार्टिलेज ज़्यादा होता है। तो जब न्यूबॉर्न्स बेबी होते हैं तो उनके अंदर कार्टिलेज ज़्यादा होता है और उनके कारण जो हम कह सकते हैं कि जो एक सॉफ्ट बॉन्ड की तरह काम करते हैं, तो ये ज़्यादा होने के कारण उस वक्त आपको 300 या उससे ज़्यादा बॉन्ड्स होते हैं बेबीज़ के अंदर। बट जैसे जैसे उसकी एज आगे बढ़ती जाएगी cartilage becomes harden and turns to the bone and some bones fuse together. तो कुछ बॉन ऐसे होते हैं कि एक दूसरे के साथ ज्वाइन हो जाते हैं, फ्यूज़ हो जाते हैं, जिसके कारण भी उनकी संख्या कम होती है। और कुछ बॉन्स जो है वो कार्टिलेज में जो है वो बॉन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और बाकी जो कुछ बॉन्स है एक दूसरे के साथ फ्यूज़ हो जाते हैं, मतलब कि Joint हो जाते हैं, जिससे कारण जो पहले 300 प्लस था उसमें से लास्ट में फिर फाइनली 206 जितने बॉन्ड्स रह जाते हैं।
तो here is a different part of skeleton system. Skeleton system mainly देखिए तो उसके अंदर कोई मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है तो दैट इज Bones, कि जितने भी अलग अलग Bones है वो सबसे पहले आएंगे। उसके बाद ज़रूरी है Joints, कि सभी Bones जो है वो एक दूसरे के साथ अलग-अलग Joints से जुड़ते हैं। उसके बाद आप देखो तो Cartilages होते हैं एंड लिगामेंट्स। तो लिगामेंट्स क्या करते हैं, ligaments bind bone to bone, कि जब आपको Joint तैयार करना है कोई, तो ये Joint के अंदर समझो कि बोन प्लस बोन, एक बोन दूसरे बोन के साथ जुड़ता है तो उसको कहा जाता है लिगामेंट। उसको क्या कहा जाता है, लिगामेंट्स, कि एक बोन और दूसरा बोन एक दूसरे के साथ हुए हैं बाइंड। कि यहाँ पे देखो लिखा है कि ligaments binds bone to bone. तो यहाँ पे देखिए ये Joint कैप्सूल यहाँ पे जो तैयार हो रही है, तो ये जो जितने भी वाइट कलर के ये जो आप देख सकते हैं कि जो अभी मैं येलो हाईलाइट कर रहा हूँ, तो वो सब लिगामेंट्स कहे जाएंगे कि ये सब है लिगामेंट्स। जबकि उसी तरह से सेम दूसरा एक वर्ड जो आपको याद रखना है SKELETAL SYSTEM के अंदर, दैट इज ए Tendon। तो Tendon मतलब कि, अ, joint between the muscle plus bone. तो tendons bind muscle to bone, कि ये देखो ये स्केलेटल मसल है, ये डायग्राम के अंदर ये वाला स्केलेटल मसल, और ये स्केलेटल मसल ये वाले बोन के साथ क्या हो रहा है, अटैच हो रहा है, Joint हो रहा है। तो ये Joint करवाने में जो कोई स्ट्रक्चर हेल्प करेगा तो उसको कहा जाते हैं टेंडन्स। तो टेंडन्स की जो कनेक्टर बनते हैं between the muscles and bone and ligament with the bone to bone. तो ये एमसीक्यू के लिए आपके लिए काफ़ी मोस्ट आईएमपी है, as well as viva examination, theory based examination, सभी के लिए ये pin point very very most IMP है SKELETAL SYSTEM में से। तो ये फिर से अच्छे से याद कर लेना रिवीजन करके। नेक्स्ट पॉइंट समझे तो 206 Bones है हमारे SKELETAL SYSTEM के अंदर, तो वो दो डिवीज़न में भी डिवाइड होते हैं SKELETAL SYSTEM हमारा। एक है ये हमारा Axial skeleton, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि ये वाला Axial skeleton कि जिसके अंदर टोटल 80 बोन है, और उसके अंदर हम देखें तो स्कल का इन्वॉल्वमेंट है, ये देखो स्कल देख सकते हैं आप। उसके बाद स्पाइनल कॉलम की जो हमारा वर्टिब्रल कॉलम है ये पूरा, फिर रिब केज जो तैयार होता है वो, तो ये तीन जो है वो तैयार करते हैं हमारा Axial skeleton. तो skull, spinal column and rib cage की जो Axial skeleton बनाते हैं। और जो दूसरा जो डिवीज़न है SKELETAL SYSTEM का कि जिसके अंदर टोटल 126 bones है, तो वो है Appendicular skeleton. Appendicular skeleton और ये Appendicular skeleton के अंदर आप देख सकते हैं कि मेनली जो इन्वॉल्व होते हैं हमारे लिम्स, हमारे ये लिम्स और जो हम कहते हैं गिर्डल। तो limbs and girdle in a appendicular skeleton. अब Axial skeleton हम समझे तो axial skeleton is a part of the skeleton that consist of the bones of the head and trunk of the vertebrae, और उसमें टोटल 80 जितने बोन है। तो Axial skeleton में यहाँ पे देखिए ये स्कल का पोर्शन आ गया, उसके बाद वर्टिब्रे, कि ये पूरा वर्टिब्रल कॉलम या फिर जो हम स्पाइनल कॉलम कहते हैं कि जिसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड रहता है, तो वो इन्वॉल्व हो गया। ये हमारा स्कल। उसके बाद आप देखो तो रिब्स एंड स्टर्नम, कि जो रिब केज तैयार करते हैं, कि रिब केज किस तरह से बनता है कि जो रिब्स और सेंटर में रहा स्टर्नम। तो ये वाला आप स्टर्नम देख सकते हैं और ये सब रिब्स। तो ये जो रिब्स वगैरह है और ये पूरा जिससे जो रिब केज तैयार हो जाता है, तो that is also a part of a skeletal system. फिर जो हमारे ऑडिटरी ओसिकल्स है कि जो इनर ईयर्स के अंदर आए हैं, कि इनर ईयर्स के अंदर जो तीन जो Bones है तो वो भी इन्वॉल्व होते हैं Axial skeleton के अंदर। तो वो तीन बोन रहेंगे कि एक स्टेप्स हम कहते हैं, फिर इंकस कहते हैं एंड मेलियस। तो ये तीन जो बोन है कि जो प्रेजेंट होते हैं हमारे ओसिकल्स जो हम कहते हैं शॉर्ट में उसको, तो वो भी Axial skeleton में ही इंक्लूड होंगे। एंड हायोइड बोन, कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ये वाला hyoid bone, it is also a part of a axial skeleton. कि जब आपको एमसीक्यू के अंदर पूछे जाए कि which of the following is a part of a axial skeleton, तो उस वक्त आपको याद रखना है कि स्कल भी Axial skeleton है, वर्टिब्रे उसमें पूरा vertebral column, rib and sternum भी Axial skeleton है, ऑडिटरी ऑसिकल्स और उनके तीनों के नाम वो भी Axial skeleton के अंदर है, और हायोइड बोन। अब जानते हैं Appendicular skeleton. तो Appendicular skeleton के जिसके अंदर total 126 bone of vertebrate consisting of the bones that support the appendages, कि जो Axial skeleton है, Axial skeleton के ऊपर जो दूसरे बोन सपोर्टिव तैयार होते हैं वो तैयार करते हैं Appendicular skeleton को। और अपर पोर्शन हम देखें तो अपर में 64 Bones है कि जिसके अंदर पेक्टोरल गिर्डल का पोर्शन, आर्म्स एंड लेग्स वगैरह इन्वॉल्व हो गए। एंड लोअर में हम देखें तो pelvic girdle and legs and feet. तो लोअर पोर्शन के अंदर 62, अपर पोर्शन के अंदर 64 बोन और उस तरह से ये टोटल 64 एंड 62 वो होंगे टोटल 126 bone of a appendicular system. तो यहाँ पे देखिए जो डायग्राम्स के अंदर यहाँ पे दिया है कि जो आर्म्स का पोर्शन है, हैंड है, लेग्स, हमारे फुट, पेल्विक गिर्डल आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड शोल्डर गिर्डल। तो शोल्डर गिर्डल है, आर्म्स एंड लेग्स, उसके अलावा पेल्विक गिर्डल है, लेग्स एंड फीट वगैरह मिला के टोटल 126 बोन तैयार होते हैं Appendicular skeleton के अंदर। तो यहाँ पे कुछ ऐसे पॉपुलर Bones देखे तो ये जो है क्लेविकल यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर ये वाला स्कैपुला, फिर ह्यूमेरस, फिर रेडियस की जो यहाँ पे, फिर रेडियस के साथ ही अटैच है अल्ना कि जिसको हम अल्ना एंड रेडियस कहते हैं। फिर कार्पल्स हमारे, अ, जो हथेलियों के अंदर मेटाकार्पल है, फेलेंज जैसे कि जो हमारे हाथ के जो पूरा पोर्शन तैयार होता है वो तैयार करते हैं। फिर ओएस कॉक्से, फिर ये फेम्यूर की जो सबसे लॉन्गेस्ट बोन जो हम कहते हैं, पैटेला का जो ये वहाँ पे पोर्शन की जो जॉइंट्स के पास, टीबिया की जो नीचे का पोर्शन एंड फिबिया के, जैसे अल्ना एंड रेडियस है उसी तरह से लेग्स के अंदर टीबिया एंड फिब्यूला है। फिर ये सबसे नीचे टार्सल्स, मेटाटार्सल एंड फैलेंजेस। तो ये पॉपुलर Bones की जो हम कह सकते हैं Appendicular skeleton के हैं। अब जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि नेक्स्ट लेक्चर में तो हम डिटेल में दोनों skeleton के ऊपर डिटेल में समझेंगे कि अपेंडिकुलर एंड एक्सियल। अब आगे जान लेते हैं कि Bones के फंक्शन वगैरह क्या है। तो बोन प्रोटेक्ट करते हैं हमें, सपोर्ट करते हैं हमारे वाइटल ऑर्गन्स को and work with muscles to help the body move, कि जो हमारी बॉडी पूरी मूवमेंट करती है तो बॉडी मूवमेंट के लिए ज़रूरी है ये सब जॉइंट्स का अच्छे से वर्क करना। कि जितने भी आप देखें कि इवन समझो कि हमारे फिंगर्स के भी मूवमेंट करवाते हैं, हमारे लेग्स की मूवमेंट करवाते हैं, तो प्रॉपर Joint से इवन जो भी हमारे फिंगर्स को मूव करवाते हैं, तो ये सब जो कुछ मूवमेंट्स हमें मिलती है तो वो भी प्रॉपर जॉइंट्स और वो भी हमारे SKELETAL SYSTEM के ये Bones के कारण है कि वो प्रॉपर अच्छे से एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं, जॉइंट्स बनाते हैं और वो हमें अलग-अलग एक्टिविटीज़ के अंदर हेल्प करते हैं कि जो हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं उनको सपोर्ट करते हैं।
तो उसके फंक्शन देखें तो सपोर्ट ऑफ द body, ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट है कि समझो कि आप SKELETAL SYSTEM निकाल देंगे तो बाकी किसी ऑर्गन्स को या फिर किसी पार्ट को कोई से सपोर्ट ही नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले तो जो सपोर्ट का, कि जैसे कि आप किसी पेड़ को देखते हैं तो पेड़ का ये जो पूरा स्ट्रक्चर तैयार होता है तो उसके ये जो ब्रांचेस वगैरह होती है, मेन उसका जो स्टेम होता है, तो उसके ऊपर पूरा ये जो ट्री है उसके लीव्स से लीफलेट्स वगैरह, उसके ऊपर कोई फ्रूट्स आते हैं तो वो सेटअप हो गए। तो सेम लाइक दैट बिना skeleton के हमारे बॉडी का कोई वजूद ही नहीं बन सकता आगे। तो ये पूरा एक सपोर्ट करता है हमारी बॉडी को। उसके बाद सेकंड आप पॉइंट समझे तो यहाँ पे भी आ चुका कि सपोर्ट द body, फिर protection of a soft organ, protection of a soft organ. Soft organ मतलब कि जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स है, तो यहाँ पे देखो प्रोटेक्ट द इंटरनल ऑर्गन्स, जैसे कि ब्रेन है तो ब्रेन काफ़ी सेंसिटिव ऑर्गन है, उसको प्रोटेक्ट करना जरूरी है, काफ़ी सॉफ्ट ऑर्गन है तो उसको डैमेज ना होना चाहिए। तो या SKELETAL SYSTEM के जो बोन है और उसमें भी ये पूरा स्कल जो है वो ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है। वैसे ये जो रिब केस के अंदर लंग्स अच्छे से प्रोटेक्टेड है, हार्ट प्रोटेक्टेड है। फिर movement due to the attached skeletal muscles, skeletal muscles फिर उसके Joint, cartilag वगैरह के कारण प्रॉपर जो हमें मूवमेंट मिलती है। फिर stages of, uh, storage of minerals and fats, कि stores the minerals and also release them, कि कैल्शियम है, फॉस्फेट वगैरह है। फिर फैसिलिटेट्स द मूवमेंट, कि जो हम मूवमेंट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, मूव कर पाते हैं हमारी बॉडी को, तो वो प्रोवाइड करता है, स्टोरेज का काम करवाता है। एंड फिर हम देखें तो ब्लड सेल फॉर्मेशन, कि प्रोड्यूस द ब्लड सेल, कि ब्लड सेल्स जो है हमारे, हमारे Bones के अंदर फॉर्म होते हैं। And store and release the fat, कि फैट भी कई बार वहाँ पे स्टोर होता है, रिलीज होता है। तो ये सब फंक्शन है कि जो एग्जाम के लिए आपके लिए है मोस्ट टाइम कि what are the functions of a bone, तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। फिर पूछा जाता है कि जो चेंजेस होते हैं हमारे SKELETAL SYSTEM के अंदर, तो in embryo the skeleton is primary hyaline cartilage, कि कौन से टाइप का कार्टिलेज होता है एम्ब्रियोज के अंदर, तो that is a hyaline cartilage. During the development much of this cartilage is replace by bone. पर जैसे जैसे वो एम्ब्रियो डेवलप होता जाता है, उसके डेवलपमेंट फेज में होता है, तो वो उसके जो कार्टिलेज है वो रिप्लेस होते हैं बाय बोन। कि जो पहले तो देखो यहाँ पे कि ये जो कार्टिलेज है ये सब, तो स्टार्टिंग में जब एम्ब्रियो होता है तो पूरा कार्टिलेज ही होता है, बट जैसे जैसे आगे एम्ब्रियो डेवलप होता जाता है, फीटस डेवलप होता है, तो वो कार्टिलेज जो है वो रिप्लेस होते हैं by bone and cartilage remain in some isolated areas of the body for ever. But कुछ कार्टिलेज ऐसे हैं कि जो एडल्ट के अंदर भी होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देखिए ब्रिज ऑफ द नोज, कि यहाँ पे जो हमारा नोज ब्रिज आप देख सकते हैं, तो नोज ब्रिज भी एक कार्टिलेज है कि जो आ, हमारे एडल्ट एज में भी होता है। उसी तरह से parts of the ribs, ribs के अंदर यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ये वाला सब पोर्शन, कि यहाँ पे देखो लिखा है कि कोस्टल कार्टिलेज, तो ये पूरा जो वाइट कलर का पोर्शन आप देख रहे हैं वो है कार्टिलेज, तो वो भी एडल्ट एज के अंदर होता है और वो हमेशा रहते हैं। एंड जॉइंट्स, कि ये जो जॉइंट्स बनते हैं वहाँ पे भी कार्टिलेज एंड लिगामेंट हमें काफ़ी हेल्प करते हैं वो Joint को अच्छे से प्रोटेक्ट करवाने के लिए, उसके स्ट्रेंथ अच्छी बनाने के लिए, कि जिससे प्रॉपर जो हम मूवमेंट कर सकें। तो ये स्लाइड के अंदर ये आपको याद रखना है कि पहले जो हाइलिन कार्टिलेज होता है और जैसे जैसे एम्ब्रियो डेवलप होता जाता है तो कार्टिलेज जो है वो रिप्लेस होते हैं Bones के अंदर। एंड ये वाला सबसे इम्पोर्टेंट एमसीक्यू आपके लिए कि cartilage remains in isolated area of the body forever are all except करके एक यहाँ पे एक्सेप्ट बन जाएगा, और कोई चौथा ऑप्शन यहाँ पे कोई दे दिया है आपको, तो उस वक्त आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से नहीं है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट कि कौन से ऐसे एरिया ऐसे कि जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट के बाद, फीटस डेवलप के बाद, न्यू बॉर्न्स के बाद भी एडल्ट के अंदर ये तीन कार्टिलेज तो हमेशा रहते हैं। कार्टिलेज के बाद आता है important point, that is the types of bone, कि बोन कितने टाइप के होते हैं। तो बेसिकली दो टाइप के बोन होते हैं। तो जो हमारी Bones की जो टिश्यूज होती है वो दो टाइप की होती है। एक तो कॉम्पैक्ट होते हैं, ये वाले देखिए Compact bone, कि ये जो पोर्शन आप देख सकते हैं कि जो बाहर की ओर है किसी भी बोन का बाहर का पोर्शन, तो वो काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है, तो वो होमोजीनियस रहता है। और दूसरा जो पोर्शन है वो है Spongy bone, कि जो ये अंदर की ओर है, कि ये जो अंदर का पोर्शन तो ये Spongy bone है। तो small needle like pieces of bone, कि ये आप देखिए कि ये है, ये सब स्मॉल पीसीज है सभी Bones के, तो वो Spongy bones तैयार करते हैं। एंड मैनी ओपन स्पेसेस, कि वहाँ पे देखिए तो पोरोसिटी आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी, पोरस रहेगा वो, कि वहाँ का जो पोर्शन है वहाँ पे स्पेस होती है प्रॉपर। तो जो Bones की जिसके अंदर पोर्स प्रेजेंट है, ओपन स्पेसेस प्रेजेंट है, तो उसको कहे जाते हैं Spongy bone और Compact bone की जो होमोजीनियस होते हैं। अब समझना जरूरी है कि TYPES OF BONE सेल, कितने टाइप के बोन सेल्स होते हैं। तो Osteocytes, तो ये एमसीक्यू के लिए एज वेल एज वाइवा के लिए मोस्ट आईएमपी। थियरी में भी क्वेश्चन पूरा पूछा जाता है कि write a short note on skeleton system, उसके DEVISIONS आपको समझाने होते हैं, कितने टाइप के बोन सेल्स होते हैं, SKELETAL SYSTEM का FUNCTION आपको समझाना होता है, Bones के टाइप, बोन सेल्स के टाइप वगैरह जो है वो क्वेश्चंस यहाँ से पूछे गए हैं। तो Osteocytes मतलब कि मैच्योर बोन सेल। यहाँ पे देखिए ऑस्टियोसाइट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाला जो सेल है ऑस्टियोसाइट, तो ये कंप्लीटली मैच्योर हुआ बोन सेल है कि ये कंप्लीटली मैच्योर हो चुका है ये बोन, ये बोन सेल, तो ये है Osteocytes. दूसरा Osteoblast, यहाँ पे देखिए ये वाला, तो ये Osteoblast की जो बोन फॉर्म करने में हेल्प करेगा, बोन फॉर्मिंग सेल, कि ये जैसे जैसे आगे डेवलप होगा वो सेल, तो वो बोन, बोन को फॉर्म करने में हेल्प करेगा, उनको बनाने में हेल्प करेगा। फिर Osteoclast क्या है, तो बोन डिस्ट्रॉइंग सेल, ये वाले सेल कि जिसको Osteoclast कहते हैं, कि जो क्या करते हैं बोन को डिस्ट्रॉय करते हैं, बोन को डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं। और चौथा जो है वो है Osteogenic cell, ये वाले, तो osteogenic cell develop into the osteoblast and forming a new bones. तो न्यू Bones को डेवलप, न्यू बोन सेल्स को डेवलप करवाने के लिए ये Osteogenic cell हमें हेल्प करते हैं। तो ये एक एमसीक्यू का पिन पॉइंट है नीचे कि breakdown of bone matrix for remodelling and release of calcium, कि समझे कि कोई बोन ब्रेकडाउन होता है, रीमॉडलिंग होता है, तो उस वक्त कैल्शियम जो है वो रिलीज होता है। And bone remodeling is a process by both osteoblast and osteoclast. कि Osteoclast क्या करेंगे, बोन को डिस्ट्रॉय करेंगे, एंड Osteocytes जो है, ब्लास्ट जो है वो नए बोन को फॉर्म करवाएँगे। तो एक जो है वो बोन को फॉर्म करवाता है, दूसरा डिस्ट्रॉय करवाता है। मतलब कि जब रीमॉडलिंग करने हैं Bones का, कि अच्छे से फिर से Bones रीमॉडलिंग करने, फिर से नए Bones डेवलप करने हैं, तो पुराने जो उसके सेल्स जो है वो डिस्ट्रॉय होते हैं और उनके सामने नए हेल्दी सेल्स तैयार होके उनकी जगह लेते हैं। तो ये है types of a bone cell.
CLASSIFICATION हम देखें Bones का, तो bones are classified by their shape, कि शेप के अकॉर्डिंग टू ये Long- bone, जैसे कि ये ह्यूमरस ऑफ आर्म, आर्म्स का ये जो ह्यूमरस है, फिर लेग्स का आप फेम्यूर देखेंगे तो ये दोनों ऐसे Bones है कि जो Long- bone की कैटेगरी में हम रख सकते हैं, आर्म्स एंड लेग्स के जो बोन है। दूसरे के जो काफ़ी शॉर्ट बोन है, जैसे कि वो स्क्वायर शेप में होते हैं, क्यूब शेप में होते हैं, जैसे कि रिस्ट एंड एंकल, कि यहाँ पे देखिए शॉर्ट Bones, कि ये जो कार्पल्स जो होते हैं रिस्ट के, कि जहाँ पे हम घड़ी पहनते हैं कि जो रिस्ट का जो पोर्शन कहते हैं, तो वहाँ के जो बोन है वो इस तरह से स्क्वायर जैसे शेप में रहते हैं, इस तरह से। तो ये Bones कैसे है, काफ़ी छोटे हैं साइज़ में, जिसके कारण उनको शॉर्ट बोन कहा जाता है। जबकि ये वाले बोन ऐसे लंबे होते हैं, लॉन्ग होते हैं, उनकी लेंथ आप देखें तो काफ़ी लंबी होती है कि कोई भी पर्सन की जो मेन हाइट तैयार होती है, तो ये जो Bones के कारण मेन रिस्पॉन्सिबल है कि ये वाले Bones लेग्स के एज वेल एज हमारे ये आर्म्स के, तो उसके ऊपर जो है वो मेन, अ, इम्पोर्टेंट है कि जो Long- bones. उसके बाद कुछ Bones ऐसे कि जो काफ़ी फ्लैट होते हैं या फिर कर्व, कि कम्प्लीटली ऐसे फैट या फिर स्लाइटली ऐसे कर्व रहेंगे उनके अंदर। तो ऐसे जो Bones है वो प्रेजेंट है यूजुअली हमारे स्कल्स के अंदर, कि हमारे स्कल का आप डिटेल हम आगे के लेक्चर में सीखेंगे कि स्कल के अंदर इस तरह से Bones होते हैं कि जो फ्लैट होते हैं या फिर curved bone होते हैं। तो स्कल के अंदर स्टर्नम का जो बोन है। फिर चौथा कि कोई ऐसे कोई फिक्स शेप ही नहीं है, इरेगुलर शेप के, ये वाला। तो ये हमारे वर्टिब्रल कॉलम के अंदर, हमारे वर्टिब्रल कॉलम के अंदर के कोई ऐसा फिक्स शेप ही नहीं है उनका। पेल्विस के ये जो Bones वगैरह होते हैं, तो ये सब जो Bones है वो ऐसे है कि उनका कोई शेप ही नहीं है, इरेगुलर शेप के हैं। तो जब आपको CLASSIFICATION पूछा जाता है तो ये वाला पॉइंट लिखना होता है। टाइप्स पूछा जाए तो टाइप्स लिखने होते हैं Bones के। उसके अलावा आपको उसके DEVISIONS पूछे जाए तो Axial skeleton, Appendicular skeleton लिखना होता है। TYPES OF BONE cells पूछा गया है तो जो हमने बॉल सेल्स देखे थे, Osteoclasts देखा, ब्लास्ट देखा, वो सब आपको अच्छे से तैयार करना है। तो पार्ट वन के अंदर हमने डिटेल में सीखा, अ, ये SKELETAL SYSTEM का इंट्रोडक्शन, जिसके अंदर Bones के क्लासिफिकेशंस वगैरह, टाइप्स वगैरह, उनके फंक्शंस। अब जो नेक्स्ट लेक्चर है उसके अंदर डिटेल में हम सीखेंगे Axial skeleton, कि Axial skeleton किस तरह से बनता है और उसमें इंडिविजुअली कौन से Bones इन्वॉल्व होते हैं और वो हमारा Axial skeleton तैयार करते हैं। तो कौन से Bones है, कितने नंबर में रहेंगे वो, और उनके पर्टिकुलर स्पेशल क्या FUNCTION है वो भी जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तो thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। एक्सेस करिए स्टडी मटेरियल।
Test series and the video lecture on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो PHARMAROCKS का एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.